तो आज हम देखेंगे जो Zoom app है, हम उसे किस तरह से इस्तवाल में लेंगे, यह आपको प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा और यह आपको आपके desktop या laptop के लिए भी zoom.us पर available है, तो मैं आपको बता जाता हूँ यह किस तरह से आप use में ले सकते हैं, आपको कोई meeting करनी है, या को किसी भी तरह की meeting एक अगर आपको host करनी हो, या आपको कोई class, online class देनी हो, उसके लिए इसमें बहुत सारी features ऐसे available हैं, जो कि आपका जो session होगा, उसे interactive बनाने में काफी helpful होगे, तो सबसे पहले आप अगर mobile phone यूज कर रहे हैं, तो वहाँ पर आप play store से इसकी app को install कर सकते हैं, या फिर आप अगर desktop या laptop पर use कर रहे हैं, तो zoom.us पर आगर आप आएंगे, तो इस website पर आपको इस तरह से ये, एक interface आपको नजर आएगा, यहाँ पर आपको sign up पर आकर click करना है, और यहाँ से आप अपनी email id के उपर enter करेंगे, और जैसे ही email id आप enter करेंगे, और submit करे तो आपकी जो email id है, उसके ऊपर एक mail आएगा, जो की activation mail होगा, वहाँ पर एक आपको link दिया जाएगा, या तो आप उस link पर click कर सकते हैं, या फिर आपको activate link का एक option मिलेगा उसमें, वहाँ पर आप click करके इस link को activate कर सकते हैं, वहाँ पर आप अपना password डालेंगे, आपको ए small, मतलब upper case और lower case आपको दोनों तरह के alphabets use करने हैं, कोई number या special symbol भी use होना चाहिए, और आपका कम से कम 8 digits का या alphabets का आपका जो password होना चाहिए, तो जब आप password generate कर लेंगे, उसके बाद मैं आपको दिखा जाता हूँ, sign in करके किस तरह से आप इसे use कर सकते हैं, तो कि यहां से आप या तो एक meeting को host कर सकते हैं, या फिर आप किसी meeting को join कर सकते हैं, दोनों option है, आप यहां देख सकते हैं, join meeting और एक है यहां पर host कर सकते हैं, तो या तो आप एक meeting को host कर सकते हैं, या आप किसी class को अगर चाहें एक virtual classroom अगर बनाना चाहें, तो आप अपनी class को यहां पर एक host कर सकते हैं, और या फिर आप किसी meeting को जो आलरेडी चल रही है, आप उसे join कर सकते हैं, किसी भी meeting को join करना चाहते हैं, या host करना चाहते हैं, तो एक जो सबसे important चीज है, इसमें यहां पर है यह personal meeting ID, यह आपको मालूम होनी चाहिए, suppose आपकी meeting को कोई join करना चाहत है, तो उसके पास यह आपकी ID होनी चाहिए, या फिर उसके पास यह link होना चाहिए, या तो वो इस link से आपकी जो meeting है, उसे join कर सकता है, या फिर इस ID से वो join कर सकता है, तो पहले मैं आपको बतायता हूँ, किस तरह से आप, कैसे आप join करेंगे, किसी भी meeting को या किसी भी class को तो मैं यहाँ पर दूसरे phone से एक meeting को यहाँ पर start कर रहा हूँ या आप कह सकते हैं class meeting कुछ भी आप मान सकते हैं मैं उसे start कर रहा हूँ और मैं आपको बताता हूँ किस तरह से आप join उसको करेंगे तो यहाँ से मुझे करना होगा join meeting तो देखें यहाँ पर यह meeting ID और वो personal link नेम जो है वो मांग रहा है जो भी मैंने आपको बताया था तो यहाँ पर मैं वो जो personal ID है तो मैं यहाँ पर उसे enter कर देता हूँ और यहाँ से मैं करता हूँ join अब उसके बाद क्या होगा कि यहाँ पर एक option अच्छा देखें जब आप यहाँ पर पहली बार इसे use करेंगे यहाँ पर मेरे पास option आरा open zoom क्योंकि वो मेरे में पहले से installed है अगर वो install नहीं होगा तो आपके पास यहाँ पर download का option आएगा आप उसे download करेंगे और download करने के बाद आप उसे install करेंगे install करने के बाद आपके पास भी क्या होगा open zoom का option आ जाएगा वो अपने आप आपको यहाँ पर download करने के लिए आ जाएगा आपको इसमें ज्यादा कुछ नहीं करना है और अगर आप mobile पे यूज़ करें वहाँ पे आपको इसे install करने की ज़रूत नहीं है यह जो install वाला option आएगा यहाँ पर वो सिर्फ laptop या desktop पे आपको मिलेगा phone के अंदर अगर आप इसकी app यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ से हमें वह password भी एंटर करना होगा मैंने password यहाँ पर एंटर कर दिया है और यहाँ पर मैं कर रहा हूँ आप join meeting यहाँ पर देगे join with computer audio का आपको option मिल रहा है यहाँ पर आप अगर microphone यूज़ करना चाहते हैं उसे भी यूज़ कर सकते हैं नहीं तो आप इस पर click कर दीज़े आप अब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि यह स्क्रीन पर मेरा face आ रहा है वो दूसरे phone से आ रहा है जहां से मैंने इस meeting को start किया हुआ है यहाँ पर देखिए options हमें सारे दिखा जाते हैं कि कितने participants हैं अगर मैं screen को share करना चाहूँ mobile की जो screen है या अपनी screen है शेयर करना चाहूँ आप यहां से जाओ तो record कर सकते हो जो video चल दियो जो भी class चल दियोगी आप से record कर पाएंगे तो यहां पर बहुत सारे option होते हैं अगर आप एक class start कर रहे हैं या आप सारे option होते हैं यहां पर यह चैट का भी option है उसके बाद और invites बहुत सकते हैं यहां से अगर आप video start करना चाहें तो आप उदर video पर show होँगे इसी तरह से यहां पर चैट करेंगे तो reactions की आप thumbs up और यह सब दे सकते हैं तो यहां से बहुत सारे option आपको मिल जाते हैं तो अभी फिलाल मैं क्या करता हूं इसे बंद कर देता हूं यहां से आएगा लीव मीटिंग का option यहां से मैं मीटिंग को लीव कर देता हूं उसके बाद देखिए join a meeting हो गया हमारा तो host a meeting इसी तरह से आप post भी कर सकते हो meeting को और एक schedule भी कर सकते हो आप अगर किसी particular टाइम पर meeting को schedule करना चाहते हो तो आप यहां से meeting को schedule भी कर सकते हो आप उसका नाम दे सकते हो description दे सकते हो कब आपको करना है जो zoom का हमारे पास basic plan है उसमें क्या होता है यहाँ पर आप maximum 40 minutes के लिए आप क्या कर सकते हैं जो 3 से लेके 100 participants अगर आपके पास हैं तो आप 40 minutes तक एक meeting कर सकते हो मतलब अगर आपको कोई period है लेक्षर है तो आप 40 minutes से जाद है उसे नहीं कर पाएंगे अगर आ यहां से आप यह सारे options कर सकते हैं आप meeting ID बना सकते हैं उसके बाद meeting password अगर आप रखना चाते हैं तो यहां से आप पासवर्ड भी दे सकते हैं यहां से आप इसे enable कर सकते हैं mute participants upon entry आप इसे कर सकते हैं आप किसी भी time कर सकते हैं किसी को भी यहां से अगर आप mute कर देंगे त तो उधर से कोई बोल नहीं पाएगा जैसे कि आप class ले रहे होते हैं तो अगर आपके पास 20-30 students हो जाते हैं अगर वो सारे बोलने लगेंगे तो शायद आपकी class disturbed हो जाएगी तो इस तरह से आप इसे यहाँ पर enable कर दें जब भी आप एक कोई meeting को schedule कर रहे हैं या host कर रहे हैं यहाँ से waiting room को आप enable कर लें जिससे कि लोग wait कर पाएं वहाँ पर कोई भी आपके आने से पहले अगर join कर लेता है उसके बाद आप इस option को भी कर सकते है record the meeting automatically जिससे कि वो जो आपने video बनाई है वो सारी की सारी आपके पास record हो जाए आप save कर दें और उसे फिर क्या करें share कर दें लोगों के साथ तो इस तरह से आप इसे use कर सकते हैं इसी तरह से जब आप host करेंगे meeting को तो आप video के साथ कर सकते हैं video off कर कर सकते हैं या आप अपनी screen को share करना चाहे तो आप उस तरह से भी कर सकते हैं तो आप जैसे भी इसे इस देते हैं तो उसके लिए भी आप क्या कर सकते हैं मीटिंग या होस्ट कर सकते हैं किसी मीटिंग को अपना एक वर्चुल क्लासरूम आप यहां से बना सकते हैं